अध्याय तीन हे भाईयों, मैं तुम से इस रीती से बाते ना कर सका, चैसे अत्मिक लोगों से, परंतु जैसे शारीरिक लोगों से, और उन से जो मसीही में बालक है, मैंने तुम्हें दूद पिलाया, अन ना खिलाया, क्योंकि तुम उसको ना खा सकते थे, वरन अब तक भी नहीं खा सकते हो, क्योंकि अब तक शारीरिक हो, इसलिए कि जब तुम में डहा और छगड़ा है, तो क्या तुम शारीरिक नहीं, और मनुष्य की रीती पर नहीं चलते, इसलिए कि जब एक कहता है, मैं पॉलूस का हूँ, और दूसरा, कि मैं अपॉलूस का हूँ, तो क्या तुम मनुष्य नहीं, अपॉलूस क्या है, पॉलूस क्या है, केवल सेवक हो, जिनके द्वारा तुमने विश्वास किया, जैसा हर एक को प्रपु ने दिया, मैंने लगाया, अपॉलूस ने सींचा, परंतु परमेश्वर ने बढ़ाया, इसलिए ना तो लगाने वाला कुछ है, और ना सींचने वाला, परंतु परमेश्वर जो बढ़ाने वाला है, लगाने वाला और सींचने वाला, दोनो एक है, परंतु हर एक व्यक्ति, अपने ही परिश्वर्म के अनुसार अपनी ही मजदूरी पाएगा क्योंकि हम परमेश्वर के सहकर्मी है तुम परमेश्वर की खेती और परमेश्वर की रचना हो परमेश्वर के उस अनुग्रह के अनुसार जो मुझे दिया गया मैंने बुद्धीमान राज मिस्तरी की नाई नेव डाली और दूसरा उस पर रद्दा रखता है परंतु हर एक मनुष्य चौकस रहे कि वो उस पर कैसा रद्दा रखता है क्योंकि उस नेव को छोड़ जो पड़ी है और वो यिशू मसी है कोई दूसरी नेव नहीं डाल सकता यदि कोई इस नेव पर सोना या चांदी या वहु मोल पत्थर या काठ या घास या भूस का रद्दा रखे तो हर एक का काम प्रगठ हो जाएगा क्योंकि वो दिन उसे बताएगा इसलिए कि आख के साथ प्रगठ होगा और वो आख हर एक का काम पर खेगी कि कैसा है जिसका काम उस पर बना हुआ स्थिर रहेगा वो बस दूरी पाएगा और यदि किसी का काम चल जाएगा तो वो हानी उठाएगा पर वो आप बच्चाएगा परन्तु चलते चलते क्या तुम नहीं जानते कि तुम परमेश्वर का मंदिर हो और परमेश्वर का आत्मा तुम में वास करता है यदि कोई परमेश्वर के मंदिर को नाश करेगा परमेश्वर उसे नाश करेगा क्योंकि परमेश्वर का मंदिर पवित्र है और वो तुम हो कोई अपने आपको धोखा ना दे यदि तुम में से कोई इस संसार में अपने आपको ज्यानी समझे तो मूर्ख बने कि ज्यानी हो जाए क्योंकि इस संसार का ज्यान परमेश्वर के निकट मूर्खता है जैसा लिखा है कि वो ज्यानियों को उनकी चतुराई में फसा देता है फिर प्रभू ग्यानियों की चिंताओं को जानता है कि व्यर्थ है इसलिए मनुष्यों पर कोई खमंड ना करे क्योंकि सब कुछ तुम्हारा है क्या पॉलोस, क्या पुलोस, क्या कैफा, क्या जगत क्या जीवन, क्या मरण, क्या वर्तमान, क्या भविश्य ये सब कुछ तुम्हारा है और तुम मसीही के हो और मसीही परमेश्वर का